नमस्कार प्यारे बच्चों, इस वीडियो में हम नाइन्थ क्लास के मैथ सब्जेक्ट के चैप्टर नंबर सेवन त्रिभुज की एक्सरसाइज सेवन पॉइंट फोर स्टार्ट करने वाले हैं। यहाँ पे कुछ प्रमेय यूज होंगे इस एक्सरसाइज में। पहली सेवन पॉइंट सिक्स क्या कहती है, यदि किसी त्रिभुज की दो भुजाएं असमान हो। अभी तक हमने समान चीज़ों के बारे में पढ़ा है, और अगर असमान हो, भुजाएं असमान हो, कोण असमान हो, तो उसमें क्या कुछ हो सकता है वो हम इस एक्सरसाइज में करेंगे। भुजाएं असमान हो, दो भुजाएं असमान हो तो लंबी भुजा के सामने का सम्मुख कोण बड़ा होता है। देखिए एक चित्र से समझाते हैं। मान लीजिए हमारे पास ये त्रिभुज है ए बी सी, त्रिभुज ए बी सी। यहाँ पे जो ए सी है, जो ए सी भुजा है वो ए बी से बड़ी है, ए सी भुजा ए बी से बड़ी है। तो इन्होंने क्या कहा, दो भुजाएं समान है, लंबी भुजा के सामने का कोण, ए सी के सामने का कोण बी, लंबी भुजा के सामने का कोण क्या होता है, बड़ा होता है। किस कोण से, छोटी भुजा के सामने का कोण है सी। तो यहाँ पे हमारे पास क्या हो जाएगा, कोण बी जो है वो बड़ा होगा कोण सी से। या हम उल्टा कह सकते हैं कि छोटी भुजा के सामने का कोण छोटा होगा। ठीक है, समझ में आ गया। अगर मान लीजिए ये हमारे पास आठ है, ये हमारे पास पाँच सेंटीमीटर है, तो जो ये कोण होगा ये इस कोण से बड़ा हो जाएगा। यही प्रमेय हम एक्सरसाइज में यूज़ करने वाले हैं। दूसरा है प्रमेय सात पॉइंट सात, इसका अपोजिट। ये कहता है किसी त्रिभुज में बड़े कोण की सम्मुख भुजा, बड़े कोण की सम्मुख भुजा बड़ी होती है या लंबी होती है। मान लीजिए हमें त्रिभुज में दिया हुआ है, ये कोण हमें दे दिया चालीस डिग्री, ये हमें दे दिया अस्सी डिग्री, सपोज कीजिए हमें ऐसे दे दिया, तो ये वाला कोण बड़ा है ए बी सी। यहाँ पे अगर कोण बी बड़ा है कोण सी से, तो बी के सामने की भुजा मीन्स ए सी जो है वो बड़ी हो जाएगी किससे, सी के सामने की भुजा ए बी से। ये दोनों एक दूसरे के विपरीत हैं। बड़ी भुजा के सामने का कोण बड़ा होगा या फिर बड़े कोण के सामने की जो भुजा होगी वो लंबी होगी या बड़ी होगी। ये दोनों प्रमेय हम यूज करेंगे। इसके बाद प्रमेय सेवन पॉइंट एट, त्रिभुज की किन्हीं दो भुजाओं का योग तीसरी भुजा से बड़ा होता है। त्रिभुज में तीन भुजाएं हैं हमारे पास, मान लीजिए एक छः हो गया, सात हो गया, आठ हो गया, ठीक है। आप कोई भी वैल्यू ले सकते हैं, कोई भी वैल्यू, ये तो हमने रैंडमली कोई भी वैल्यू उठा ली है। किन्हीं दो भुजाओं का योग, दो भुजाओं का योग हमेशा तीसरी भुजा से बड़ा होता है। छः प्लस सात तेरह हो गया, जो आठ से क्या होगा, बड़ा होगा। आठ प्लस सात पंद्रह, जो छः से बड़ा होगा। और तीसरी क्या हो जाएगी हमारे पास, आठ प्लस छः, छः प्लस आठ जो है वो सात से क्या हो जाएगा, बड़ा हो जाएगा। देखिए अगर मान लीजिए आप कोई ऐसी भुजा ले लें, मैंने एक पाँच ले ली, एक चार ले ली और एक मैंने दस सेंटीमीटर ले लिया। पाँच सेंटीमीटर, चार सेंटीमीटर और दस सेंटीमीटर अगर हम ड्रा करना चाहते हैं तो क्या होगा, मान लो मैं एक दस सेंटीमीटर की यहाँ पे रेखा ले लेता हूँ, दस सेंटीमीटर, ये दस सेंटीमीटर होगा। फिर हम जब त्रिभुज बनाते हैं क्या करेंगे, पाँच सेंटीमीटर की एक प्रकार लेंगे, आर्क लगाएंगे, कहीं इसके हाफ तक जाएगी वो, जहाँ मर्जी तक लगा लीजिए, ऐसे ऐसे आर्क लगा ली। लेकिन जो ये तीसरी जो भुजा है वो चार सेंटीमीटर, अब यहाँ तक पाँच है, चार तो यहाँ तक रह जाएगी, यहाँ पे प्रकार आप रखोगे, इसको कहीं पे भी कट नहीं करेगी, कहीं पे कट नहीं करेगी, वो आर्क यहाँ पे लग के रह जाएगी। तो त्रिभुज का निर्माण कभी भी नहीं होगा। तो हमेशा क्या होता है, त्रिभुज की दो भुजाओं का योग तीसरी भु-, तीसरी भुजा से हमेशा क्या होगा, बड़ा होगा। ठीक है, ये तीन प्रमेय हम इस एक्सरसाइज में यूज करेंगे। चलिए अब इसका पहला क्वेश्चन चेक कर लेते हैं, एक्सरसाइज 7.4 का पहला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 1 चेक कर लेते हैं। क्या कहता है स्टेटमेंट, दर्शाइए कि समकोण त्रिभुज में कर्ण सबसे लंबी भुजा होती है। समकोण त्रिभुज, समकोण त्रिभुज कौन सी होती है, जिसमें एक कोण 90 डिग्री का हो। मान लीजिए हमारे पास त्रिभुज ए बी सी है और इसमें कोण भी हमारा क्या है, 90 डिग्री है, समकोण त्रिभुज है। सॉल्यूशन में देखिए, त्रिभुज ए बी सी में कोण बी मैंने क्या ले लिया, 90 डिग्री ले लिया, समकोण है। ठीक है, अब समकोण त्रिभुज में हमें यह दिखाना है जो कर्ण है, कर्ण है जो सबसे क्या है, लंबी भुजा है। अब त्रिभुज के तीनों कोणों का जोड़ 180 होता है, एक ही समकोण हो सकता है, बाकी तो नहीं होंगे, 90 से क्या होंगे, वो छोटे होंगे। त्रिभुज ए बी सी में कोण ए, कोण ए जो है वो कोण बी से क्या होगा, छोटा होगा, क्योंकि बी 90 का है। एक त्रिभुज में एक ही समकोण हो सकता है, बाकी दोनों 90 से क्या होंगे, छोटे होंगे। तो कोण ए जो है वो क्या होगा, बी से छोटा होगा। तो बी के सामने वाली अभी हमने किया था, बड़े कोण के सम्मुख जो भुजा होती है वो छोटे कोण के सम्मुख भुजा से क्या होगी, बड़ी होगी। तो कोण ए के सामने वाली जो भुजा है वो क्या है, बी सी। सो बी सी जो है वो छोटी है किससे, बी के सामने ए सी से, ठीक है। इसी प्रकार त्रिभुज ए बी सी में हमने कोण सी जो है वो भी कोण बी से क्या होगा, छोटा होगा। तो सी के सामने वाली जो भुजा है वो कौन सी होगी, ए बी। ए बी छोटी होगी ए सी से। कारण, कारण क्या लिखेंगे हम, हमने बड़े कोण, बड़े कोण की सम्मुख भुजा या छोटे कोण की सम्मुख भुजा, बड़े कोण की सम्मुख भुजा क्या होगी, बड़ी होगी। बस ये कारण देना था। सेम कारण यहां पे हो जाएगा, बड़े कोण की सम्मुख। हमें टीचर तक सिर्फ यही संदेश पहुंचाना होता है कारण में कि सम्मुख भुजा, कि हमें पता है कि हमने ये कारण क्यों लिखा है, ये जो इनइक्वेशन है, इनइक्वलिटी है, ये हमने क्यों लिखी है। तो यहाँ पे देखो जो एसी है, एसी बीसी से, एसी जो है बीसी से भी बड़ा हो गया, एसी एबी से भी बड़ा हो गया। तो जो कर्ण है एसी, कर्ण त्रिभुज ए बी सी की अन्य भुजाओं से, अन्य भुजाओं से बड़ा है। यही हमने सिद्ध करना था। बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है। चलिए इस वीडियो में इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में अगले क्वेश्चन के साथ फिर मिलते हैं। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।